इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगा इशा को बुलाया इसलिए बहुत अच्छा लगा इक मोड आया उत्य दिल छोड आया राखी जी हमा मालनी जी भी आया अरे रुक ना मैं उत्य दिल छोड आया थी आज अपी उनीब शूट कर क्या रहे उन्होंने बहुत तारीफ इया सनी बाद देफिनली उनकी ममा है सनी जी की ममा है दर्मेंदर जी की वाइफ है एशा उनकी बहने है तो तारीफ तो करेगी ना बड़ जिसा जैसे मुझे ये कहना था कि जैसे फिल्म में उन्होंने फिल्म देखने के लिए बुला लेता तो ज्यादा बैतर होता आशिरवाद देने के लिए वो आपकी मा है तो आशिरवाद देने के लिए बुलाना चाहिए था शादी में आपको नहीं लगता है बुरा देश की नजरे थी के अभी हमा जी अपने खुदसरा ड्रीम का अपने खुदसरा शादी मतलब साधियां अच्छी पहन कर आएगी करके अभी यल्विस के वारे में क्या कहना तो इसमें क्या लगता है कुछ लोग कह रहे हैं वो विनर नहीं बनने वाले थे लेक्ट उन्होंने बिग बॉस के लोगों को धंकी दीती कि हम सेड जला देंगे ये जला देंगे वो जला देंगे उनके कुछ लोगों ने तो इसलिए जबरदस्ती उनको जिताना पड़ा वरना विनर तो पुजा बढ़ती, मनिशा रानी थी या फिर अभिशेक थे क्योंकि वो लग बेवन से आये थे बड़ एक बात की खुशी है कि वो वाइल कार्ड बनके आती हूँ मैं कभी नहीं जितती हूँ, वाइल कार्ड में कोई जितता नहीं है तो ये सिर्फ बिग ब वाज के लोगों को दमकी दी गई थी, और कुछ नहीं था, इंस्टाग्राम पे उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ दिया है, अनलाइव आने पर टेंथ और टेंथ और टेंथ में उनका नाम आया है, इंडिया में नमबर वन उनका है, अरे तो कौन सा रिकॉर्ड तोड़ा, मै अलवेश, यादा हो, हमें रोस्ट करते हो ना, अब हम तुमको रोज रोस्ट करेंगे, समझ गे, पुरा बॉलीवूड को, सलमान को भी नी चोड़ा, मुझे भी नी चोड़ा, हमें इतना रोस्ट करता है, बिग बॉस में अने जबले इनों ने अपमें यूटूब इतना इतना लोगों को रोस्ट करता है, अब आपको कैसा लगता है, अलवेश, हम तुमें रोस्ट करेंगे, और खाएंगे भी, लेकिन बिग बॉस में उनका, मैं अभी कहना चाहरी हूं कि, अलवेश, अब तो तुम बिग बॉस की ट्रोफी जित गए, अब रोस्ट करना बंद क लेकिन बिग बॉस में वो अगितम पुरा नरम दीखे के हों कि, पुल्ली में प्हुलाज ख 되면